जैहिन दोस्तो आगे आहूं फिर से एक नए वीडियो के साथ और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10th Standard Science 2 के फुल सल्यूशन की दोस्तो आज का जो पेपर था काफी जादा इजी था आईए सबसे पहले अबजेक्टिव का अंसर देख लेते हैं तो फर्स्ट आपका कुश्चन था बोन्स कंटेन डैश अमीनो एसीड तो जिसका आंसर आएगा ऑप्शन सी ओसीन आईए अब सेकेंड वाला देख लेते हैं जायन स्क्वेरल इस एन एक्जामपल ओफ डैश थ्रीटन स्पेसिस तो इसका आपका अंसर आएगा ऑप्शन डी इन डिटर्मिनेंट ठीक है अब बात कर लेते हैं थर्ड कोश्चन की तो यहां पर आपसे पु यहां पर आपका राइट ऑप्शन है भी हाट लेते हैं हमारा फिफ्ट कोश्चन फिफ्ट में आपको पुछा गया है वाल कैनो इस डेश डिजास्टर तो यहां पर आपका ऑप्शन डी राइट है जियो लॉजिकल आईए बी वाले का अंसर देख लेते हैं तो फर्स्ट ह of a protein is carried out in aerobic respiration तो यह आपका हो जाएगा दोस्तों ट्रू कोश्चन देख लेते हैं complete the correlation वेस्टन घाट एटिक लॉयन सुंदर बन सैंक्चूरी यहां पर आपका आजाएगा बेंगॉल टाइगर राइट आंसर है कोल ठीक हैं बात करें अगर फिफ्ट कोश्चन की तो यहां पर आपका अंसर आजाएगा लाफ्टर क्लब आईए बात कर लेते हैं कोश्चन नमबर टू ए गिव रीजन की तो जहां पर आपको तीन में से किसी दो को लिखना था ठीक है तो फ़र्स्ट वाला है आपका सेल डिविजन इस वन ऑफ द इंपोर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ सेल एन और्गेनिजम आई इसका अंसर देख लेते हैं यह रहा आपका फर्स्ट ग्यूरीजन का अंसर जिसको आप फाइसिक्स सेवन पॉइंट में लिख सकते थे कोश्चन है आपका कॉकरोज बिलॉंग्स टू फाइलम आर्थरो पोड़ा आई इसका अंसर देख ले लेते हैं यह रहा आपको दोस्तों थर्ड का अंसर मोर एफेशेंसी देन कोल पावर प्लांट लेस पल्यूटिंग इस देर इस नो सलफरीन नेचुरल गैस लेस पल्यूटिंग बाइब बर्निंग ऑफ नेचुरल गैस थर्ड में आपको लिखना था यूज अफ एनर्जी अनवेड़ेबल इन आवर डेली लाइफ बट कंट्रोल एंड केरफुल यूज इस एसेंशेल हैंस पावर जेनरेशन प्लांट बेज्ड नेचुरल गैसीज इको फ्रेंडली यहां पर आपको दिया गया है एविडेंस ओफ एवल्यूशन मोर्फोलोजिकल सिमिलर्टी इन इस बाकी के चार आपको फिलब करने थे आए इसका अंसर देख लेते हैं यह रहा दोस्तों इसका अंसर आप लोग देख सकते हो second question है what do we learn from the story of जादो मोलाई पायंग आई आप इसका अंसर देख लेते हैं यहां पर आपको लिखना था जादो मोलाई पायंग is a common man who was just a simple forest worker second but he has concerns about plant and tree plantation third he single-handedly planted thousands of trees he converted a barren patch of land into a forest which is spread over 1360 acres for this plantation he continuously work hard fourth में आपको लिखना था he has shown that a single determined person can establish a new forest we understand the values of hard work sincerity and devotion to the nature through the story of जादो मोलाई पायंग यह आपका textual था बात करें अगर third question की distinguish between sexual reproduction and a sexual reproduction any two point यह अपना तो all time favorite question है first point में आपको लिखना था reproduction that occurs with the help of somatic cells is called a sexual reproduction reproduction that occurs due to fertilization of gamet is called sexual reproduction second point for a sexual reproduction only one parent is necessary male and female parents are necessary for sexual reproduction third point में लिखना था this reproduction occurs with mitosis और यहां पर लिखना था this reproduction occurs with mitosis and meiosis fourth question है define genetically modified crops and give any two examples sir crops develop with desired characters by integrating foreign genes with their genome are called genetically modified crop for example आप लिख सकते थे cotton and brinjal fifth question है what are vitamins write two types of vitamins तो यह रहे दोस्तों इसके answer यहां पर आपको लिखना था vitamins are group of heterogeneous compounds of which it is essential for proper operation of various process in body ठीक है फिर आपको लिखना था two types of vitamins are riboflavin vitamin b2 and nicotin amide vitamin b3 यह आपका answer है third का first question है explain the meaning of the following symbols यहां पर आपको तीन symbols दिये आए देख लेते हैं इनका answer first में आपको लिखना था the first symbol tell us to keep our waste carefully the garbage should not be striven thrown anywhere but it should be properly managed waste if managed properly it can be a wealth ठीक है second वाले में आपको लिखना था the second symbol tell us about the use of bicycle means use of green energy by riding on a bicycle we save on fuel and use our own muscular energy it is the best eco-friendly non-polluting vehicle और third में आपको लिखना था the third symbol tell us about save water as nowadays there is a limitation in water because we waste water in our personal needs second question है write any three characteristics of class reptilia यह रहा दोस्तों इसका answer आप इसे तीन पॉइंट में आराम से लिख सकते थे third question है which substance is used to produce cheese second which enzyme was used earlier for cheese production और third which enzyme is used to produce vegetarian cheese आई यह इसका answer देख लेते यह रहा दोस्तों उसका तीनों का answer question number four में आपको एक diagram दिया है और first question पुछा है which process is shown in the given diagram second what is the importance of this process और third आपको पुछा है which organ can be transplanted by this process आई यह इसका answer देख लेते यहाँ पर आपको first cancer लिखना था stem cell process is shown in the given diagram second this process is used in the modern technology and it is very useful for the people who wanted to transplant their organs और third वाले में आपको लिखना है organs like kidney, liver, brain can be transplanted by this process fifth question है what is meant by disaster write any two examples of each natural and man-made disaster यह रहा दोस्तों आपका fifth वाले का answer man-made disaster में आपको लिखना था earthquake, tsunami, natural में आपको लिखना था, pollution, forest fire आप अपने मन से अगर कुछ लिके हो तो वो भी आपका write जाएगा the objections raised against the darwin's theory of natural selection यहाँ पर आपको लिखना था, natural selection is not the only factor responsible for evolution darwin did not mention any explanation about useful and useless modification ठीक है question number seven में आपको एक diagram दिया गया है और उससे related आपको दो question पुछे गया थे first में आपको पुछा गया है which process is shown in the above given picture और second में पुछा गया है due to example for liquid fuels and solid fuels obtained by this process आई इसका answer देख लेते हैं production is shown in the above given picture second वाले में आपको लिखना है liquid fuel are as follow vegetable oils alcohol और second वाले में आपको लिखना है solid fuel are as follow coal and dunk कात करें अगर question no.8 की तो first है complete the stages in electric generator using wind energy और second है write the limitation in electric generator using wind energy आये इसका answer देख लेते हैं first वाले answer में आपको लिखना था wind with required velocity wind turbine with large fins generator electric energy और second वाले limitation में आपको लिखना था these are the limitation in an electric generator using wind energy first the wind has limited speed which lessens the resultant kinetic energy of the wind energy second the speed of the wind is not constant so the inconsistency in speed is not suitable for getting stable energy third production of wind energy is a long term process that is it require a long time to get a significant amount of energy fourth point में आपको लिखना था to produce wind energy we require a large area to make a wind farm अगर question no.4 की तो यहां पर आपको दो में से किसी एक को attempt करना था आये first वाले का answer देख लेते हैं sketch and label essential and accessory walls of flower second what is pollination third give any two example of agents of pollination आये इसका answer देख लेते हैं यह रहा आपका diagram दोस्तों आप लोग देख सकते हो second वाले में आपको लिखना था pollen grain from enter are transferred to the stigma this is called pollination बात करें अगर third answer की तो यहां पर आपको लिखना था पॉलिनेशन occurs with the help of a biotic agent wind and water बात करें दोस्तों अगर second question what will you do तो यह पाचों question आप अपने own में लिख सकते हो ठीक first वाले answer आप लोग कुछ ऐसे लिख सकते थे second वाले में आप लोग को कुछ इस तरह लिखना था कि यह रहा दोस्तों थड़ वाले का अंसर कि यहां पर आप लोग फूर्थ वाला अंसर देख सकते हो और यह फिफ्ट वाला answer कुछ इस तरह आपको लिखना था कि आपका यह paper बहुत ही easy गया होगा और हां कमेंट करके मुझे जरूर बताना आपको इस subject में कितने marks मिलेंगे और आपका कौन सा question wrong हो गया है ठीक है दोस्तों फिर मिलता हूँ आपसे next वीडियो में तब तक के लिए जैहिन है कि गया है दोस्तों तक कि भीडियों कि वीडियोंू सब कि दिषफ़र बताना ं tools के बनाना है। sound